Hello everyone, welcome to Pharmacy India Live. तो आज हम स्टार्ट करने वाले हैं METABOLISM के MCQs। तो आप सब कैसे हैं? I hope आप सबकी तैयारी बहुत अच्छी चल रही होगी और अपनी तैयारी को और अच्छा करने के लिए आप फार्मेसी इंडिया के साथ जुड़ सकते हैं। आपको सिंपल सा एक मैसेज टाइप करना है DP India और उसको भेज देना है इस नंबर पर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारे MCQs जो कि METABOLISM से रिलेटेड है और एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। आपके डिफरेंट कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स जैसे कि आपका GPAT, NIPER, D Pharma, exit exam, NEET, हर एग्जाम के लिए ये सभी MCQs बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Loss of electrons can be termed as, जो इलेक्ट्रॉन्स का लॉस होता है उसको हम क्या कहते हैं? उसको हम METABOLISM बोलते हैं, एनाबॉलिज्म बोलते हैं, ऑक्सीडेशन बोलते हैं या फिर रिडक्शन बोलते हैं। तो इनमें से क्या कहते हैं हम लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन्स को? यानी कि एक कंपाउंड क्या कर रहा है, इलेक्ट्रॉन्स को लूज कर रहा है, उसको दे रहा है, ठीक है, किसी और को दे रहा है। और जिसको दे रहा है, सपोज ये ए है, ए दे रहा है इलेक्ट्रॉन्स बी को, तो ए इलेक्ट्रॉन्स को लूज कर रहा है और बी क्या कर रहा है, इलेक्ट्रॉन्स को गेन कर रहा है। तो इस प्रोसेस को क्या कहते हैं? इसे हम बोलते हैं ऑक्सीडेशन। लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन्स क्या कहलाया? ऑक्सीडेशन कहलाया। और गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन क्या कहलाएगा हमारा? रिडक्शन कहलाएगा। तो चलिए देखते हैं। When a reactant, अगर कोई रिएक्टेंट इलेक्ट्रॉन्स को लूज कर रहा है तो उसे हम क्या कहेंगे? ऑक्सीडेशन कहेंगे। और बात करें कि अगर एक रिएक्टेंट इलेक्ट्रॉन्स को एक्यूमुलेट कर रहा है यानी कि इकट्ठा कर रहा है तो उसे क्या कहेंगे हम? रिडक्शन कहेंगे। तो देखिए ये है हमारा रिड्यूसिंग एजेंट X, ये है X जो कि क्या है, रिड्यूसिंग एजेंट है। अब रिड्यूसिंग एजेंट इलेक्ट्रॉन्स को क्या करेगा? डोनेट करेगा और खुद क्या हो जाएगा? ऑक्सीडाइज हो जाएगा। ठीक है, रिड्यूसिंग एजेंट है यानी कि कुछ रिड्यूस कर रहा है। क्या रिड्यूस कर रहा है? इलेक्ट्रॉन्स रिड्यूस कर रहा है। और इलेक्ट्रॉन्स को रिड्यूस करके खुद क्या हो रहा है? ऑक्सीडाइज हो रहा है। और Y की बात करें, ये है हमारा Y। अब ये क्या कर रहा है? इलेक्ट्रॉन्स को ले रहा है। ये जो हमारा X है बहुत ही दानवीर है, अपने इलेक्ट्रॉन्स Y को दे रहा है। Y क्या कर रहा है? इन्हें इकट्ठा कर रहा है और खुद क्या हो रहा है? खुद हो रहा है ये रिड्यूस। ठीक है, तो ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है जो कि रिड्यूस हो रहा है।
तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, gain of electrons can be termed as. अब हम बात कर चुके हैं कि इलेक्ट्रॉन्स का लॉस क्या कहलाता है, हमारा ऑक्सीडेशन कहलाता है। तो गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन क्या कहलाएगा? रिडक्शन कहलाएगा। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, the enzymes of mitochondrial matrix include all except. अब इनमें से कौन से एंजाइम्स हैं जो माइटोकॉन्ड्रिया में प्रेजेंट होते हैं? एक्सेप्ट, एक्सेप्ट वर्ड आ गया तो हमें डबल अलर्ट होना है, हमें हड़बड़ाहट में अपना क्वेश्चन गलत नहीं करना, हर एक पॉइंट को अच्छे से पढ़ना है। तो चलिए हम अपने पॉइंट्स को देखते हैं। Enzymes of fatty acid oxidation, creatine kinase, enzymes of TCA cycle, pyruvate dehydrogenase complex. तो इनमें से कौन सा है जो माइटोकॉन्ड्रिया में प्रेजेंट नहीं होता? अब देखते हैं फैटी एसिड ऑक्सीडेशन। तो हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं कि जो हमारा बीटा ऑक्सीडेशन होता है वो कहाँ पे होता है? वो होता है माइटोकॉन्ड्रिया में। जब बीटा ऑक्सीडेशन माइटोकॉन्ड्रिया में होगा तो उसके एंजाइम्स भी कहाँ प्रेजेंट होंगे? माइटोकॉन्ड्रिया में ही प्रेजेंट होंगे। अब बात करें क्रिएटिन काइनेज की, तो क्रिएटिन काइनेज कहाँ पे प्रेजेंट होता है? मसल्स में प्रेजेंट होता है। फिर बात करते हैं टीसीए साइकिल। हमारी टीसीए साइकिल भी कहाँ पर होती है? माइटोकॉन्ड्रिया में। एंड पायरुवेट डिहाइड्रोजनेज भी कहाँ प्रेजेंट होता है? माइटोकॉन्ड्रिया में। आइए देखते हैं। तो हमारा जो आंसर हुआ वो क्या हुआ? क्रिएटिन काइनेज, क्योंकि ये माइटोकॉन्ड्रिया में नहीं बल्कि कहाँ प्रेजेंट होता है? मसल्स में प्रेजेंट होता है। आइए देखते हैं। जो ऑक्सीडेशन होती है फैटी एसिड्स की वो अलग अलग जगह पे होती है, जिसमें से कि एक माइटोकॉन्ड्रिया भी है। अब माइटोकॉन्ड्रिया में ऑक्सीडेशन हो रही है तो एंजाइम्स भी प्रेजेंट होंगे। तो चलिए नेक्स्ट है हमारा जो क्रिएटिन काइनेज है उसका क्या काम है। क्रिएटिन काइनेज प्रेजेंट होता है मसल सेल्स में। अब ये मसल सेल्स में काम क्या करता है? जो हमारा क्रिएटिन है, क्रिएटिन कहाँ प्रेजेंट होता है? क्रिएटिन प्रेजेंट होता है मसल सेल्स में। अब क्रिएटिन के साथ ये फॉस्फो को जोड़ देता है, फॉस्फो ग्रुप को जोड़ देता है और क्या बनाता है? फॉस्फोक्रिएटिन, फॉस्फोक्रिएटिन बना देता है। अब ये जो फॉस्फोक्रिएटिन बनता है ये बेसिकली क्या है? ये बहुत ही हाई एनर्जी मॉलिक्यूल है जिसे बॉडी यूज करती है एनर्जी प्रोड्यूस करने में। तो क्या रोल हुआ क्रिएटिन काइनेज का? क्रिएटिन काइनेज इस रिएक्शन को क्या कर रहा है? कैटेलाइज कर रहा है।
जो हमारा क्रिएटिन है वो कहाँ प्रेजेंट है? मसल्स में प्रेजेंट है। मसल्स में क्रिएटिन के साथ फॉस्फोरस जुड़ जाता है और क्या बन जाता है? फॉस्फोक्रिएटिन, जो कि एक हाई एनर्जी कंपाउंड है। और फाइनली हमारी बॉडी क्या करती है? उसे यूज करती है एनर्जी बनाने के लिए। इस रिएक्शन को कैटलाइज कर रहा है क्रिएटिन काइनेज। तो ये माइटोकॉन्ड्रिया में नहीं बल्कि मसल्स में प्रेजेंट होता है। नेक्स्ट है हमारा the TCA cycle. TCA cycle सबसे पहले कहाँ पे देखी गई थी? वो देखी गई थी पिजन की मसल टिश्यू में। ये सभी यूकैरियोट्स, प्रोकैरियोट्स सभी में होती है। और जो हमारी टीसीए साइकिल है वो सेल में कहाँ होती है? माइटोकॉन्ड्रिया में। तो इसके भी एंजाइम्स कहाँ पे प्रेजेंट होंगे? माइटोकॉन्ड्रिया में। एंड लास्ट है हमारा पायरुवेट डीहाइड्रोजनेज। पायरुवेट डीहाइड्रोजनेज भी कहाँ पे प्रेजेंट होता है? हमारा माइटोकॉन्ड्रिया में। और क्या काम करता है? पायरुवेट से एसिटाइल कोएंजाइम ए बनाने का काम करता है और एसिटाइल कोएंजाइम ए हमारी क्रेब्स साइकिल में एंटर कर जाती है। तो चलिए हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, glucose will be converted into fatty acid if the diet has excess of. ये जो ग्लूकोज है ये फैटी एसिड में कब कन्वर्ट होता है? हमारी डाइट में इनमें से क्या इंक्लूड होता है? कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन्स, फैट्स या फिर विटामिन्स। अब ग्लूकोज फैटी एसिड में कन्वर्ट हो रहा है, आपको आंसर ऐसे ही दिखाई दे रहा होगा, ठीक है। जो ग्लूकोज है वो किस में कन्वर्ट हो रहा है? फैटी एसिड में। तो ऑब्वियसली डाइट में क्या चीज प्रेजेंट है? फैट्स प्रेजेंट है, तभी तो फैटी एसिड में ग्लूकोज कन्वर्ट हो रहा है। फैटी एसिड्स का जो सिंथेसिस है वो भी बहुत ज्यादा जरूरी है हमारी बॉडी के लिए। फैटी एसिड जो है बहुत ज्यादा जरूरी होते हैं, हमें एनर्जी मिलती है फैट से। तो ग्लूकोज क्या करता है? फैटी एसिड्स का सिंथेसिस करता है। आइए देखते हैं। Your body converts excess dietary glucose into fat. जो हमारा एक्सेस डाइटरी ग्लूकोज है उसको फैट में कन्वर्ट कर देता है through the process of fatty acid synthesis. हमारा जो फैटी एसिड्स है वो हमारी बॉडी के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है ताकि हमारी बॉडी अच्छे से काम कर सके। हमारी बॉडी अच्छे से कब फंक्शन कर पाएगी? जब उसे एनर्जी मिलेगी। फैट्स हमें एनर्जी देते हैं, ठीक है। ये हमारे ब्रेन की फंक्शनिंग में भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, the energy yield during the conversion of succinate to fumarate is. अब सक्सिनेट से जब फ्यूमरेट बनता है तो एक और चीज बनती है, क्या बनती है? FADH2 बनता है। FADH2 से हमें कितने एनर्जी के कंपाउंड्स मिलते हैं, यानी कि हमें ATP मिलता है। तो कितना ATP मिलता है? एक मॉलिक्यूल FADH2 का कितना ATP बनाएगा?
2 मॉलिक्यूल्स ऑफ ATP, यानी कि एडेनोसिन ट्राइफॉस्फेट, जो कि हमारे एनर्जी का सोर्स है। हमारी बॉडी में जो एनर्जी है वो किसकी फॉर्म में स्टोर होती है? ATP की फॉर्म में स्टोर होती है। और जो FADH2 है, इससे हमें कितनी एनर्जी मिलती है? 2 molecules of ATP। तो बात करें जो एनर्जी यील्ड है during the conversion of succinate to fumarate, उसमें हमें कितने ATP के मॉलिक्यूल्स मिले? 2 ATP के मॉलिक्यूल्स मिले। आइए देखते हैं। तो ये है हमारी क्रेब्स साइकिल। क्रेब्स साइकिल में हमें क्या बनाना है? पायरुवेट से हमारा एसिटाइल कोएंजाइम ए बना, क्योंकि पायरुवेट डायरेक्टली क्रेब्स साइकिल में एंटर नहीं कर सकता। एसिटाइल कोएंजाइम ए ऑक्सैलोएसिटेट के साथ क्या बनाएगा? सिट्रेट बनाएगा। और फाइनली सारे स्टेप्स को कवर करके फिर से हमारे पास क्या आ जाएगा? ऑक्सैलोएसिटेट बन जाएगा। और ये साइकिल ऐसे ही चलती रहेगी। इसमें हमारा मेन मोटिव क्या है? एनर्जी का प्रोडक्शन। ये देखिए, इसमें एनर्जी बन रही है अलग अलग स्टेप्स पे। यहाँ पे इन स्टेप्स पे क्या बन रहा है? एनर्जी बन रही है। ठीक है, तो ये सभी स्टेप्स हैं जिनमें हमें एनर्जी मिलती है। अब बात करते हैं कि जब सक्सिनेट से फ्यूमरेट बना तो क्या बना? एक और चीज बन गई FADH2। और एक FADH2 से हमें कितने मॉलिक्यूल्स मिलते हैं ATP के? 2 molecules of ATP। Next question है, irreversible steps of glycolysis are catalysed by. अभी जो ग्लाइकोलिसिस है ये क्या होता है बेसिकली? यानी कि ग्लूकोज का टूटना। जब हमारा ग्लूकोज टूट रहा है तो क्या बना रहा है? पायरुवेट बना रहा है। और पायरुवेट क्या करेगा? पायरुवेट एसिटाइल कोएंजाइम ए बनाएगा, जो कि क्रेब्स साइकिल में एंटर करेगा। अब ग्लाइकोलिसिस के इरिवर्सिबल स्टेप्स की बात पूछी है, तो चलिए पहले ऑप्शंस देखते हैं। हेक्सोकाइनेज, फॉस्फोफ्रक्टोकाइनेज, पायरुवेट काइनेज या फिर ग्लूकोकाइनेज, पायरुवेट काइनेज, ग्लिसरल्डिहाइड 3 फॉस्फोडीहाइड्रोजनेज या फिर hexokinase, phosphoglycerate kinase, pyruvate kinase और लास्ट में है पायरुवेट काइनेज, फ्रक्टोज 1,6 बाइफॉस्फेटेज, फॉस्फोफ्रक्टोकाइनेज। अब हमें पहले जानना जरूरी है कि इरिवर्सिबल स्टेप्स की बात क्यों की गई है। इरिवर्सिबल का मतलब क्या हुआ? नॉर्मली क्या होता है, हमें ग्लूकोज से एनर्जी मिलती है। कैसे मिलती है? ग्लूकोज का ब्रेकडाउन होता है और क्या बनता है? पायरुवेट बनता है। फिर पायरुवेट से बनता है एसिटाइल कोएंजाइम ए और acetyl coenzyme A Krebs cycle में एंटर कर जाता है।
और क्रेब्स साइकिल के बाद होती है हमारी इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन। ठीक है, तो ये सभी हमारे सेलुलर रेस्पिरेशन के पार्ट हैं। अब इसमें बात कही गई है ग्लूकोज से जब पायरुवेट बनता है तो उसको हम बोल देते हैं ग्लाइकोलिसिस। ग्लाइकोलिसिस के स्टेप्स क्या है? ग्लूकोज से पायरुवेट बनने के स्टेप्स। अब कुछ कंडीशंस में क्या होता है, हमें खाने से ग्लूकोज नहीं मिल पा रहा। क्यों नहीं मिल पा रहा? हो सकता है हमें खाना ही ना मिला हो, ठीक है, या फिर हम फास्टिंग कर रहे हो, या फिर और भी कंडीशंस हो सकती हैं जैसे कि हम लोग कीटोन डाइट पे हों, यानी कि वेट लूज करने के लिए कीटोजेनिक डाइट जो होती है वो कंज्यूम कर रहे हो। तो ऐसी सिचुएशन में बॉडी क्या करती है, सबसे पहले तो हमारी लीवर के अंदर जो ग्लाइकोजन है वहां से ग्लूकोज बन जाएगा, लेकिन इसका भी अमाउंट क्या होता है, लिमिटेड होता है। ग्लाइकोजन का एक लिमिटेड अमाउंट है हमारी बॉडी के अंदर स्टोर है। अब हम मम्मी ने खाना नहीं बनाया आज, ठीक है, तो क्या होगा, तो हम लोग फ्रिज में से कुछ भी निकाल के खा लेंगे, लेकिन फ्रिज में से तब तक निकाल कर खाएंगे जब तक फ्रिज में होगा। अब फ्रिज में भी खाना खत्म हो गया, ठीक है, ग्लाइकोजन भी क्या है, डिप्लीट हो गया। अब क्या करना पड़ेगा, अब हमें खाना बनाना पड़ेगा खुद से। तो हम क्या करेंगे, हमारी बॉडी क्या करती है, जब ग्लूकोज का लेवल ब्लड में डाउन हो जाता है, जो कि स्टेबल रहना बहुत जरूरी है, जब ग्लूकोज का लेवल डाउन है तो ग्लूकोज बनना शुरू होगा। तो ग्लूकोज कैसे बनेगा, पायरुवेट से ग्लूकोज बनेगा, ये होगा इसका सिंथेसिस। इसे हम बोलते हैं ग्लूकोनियोजेनेसिस, यानी कि ग्लूकोज का बनना, ग्लूकोनियोजेनेसिस, यानी कि अब क्या बन रहा है, ग्लूकोज बन रहा है, और किससे बन रहा है, पायरुवेट से बन रहा है। अब उसमें कुछ स्टेप्स ऐसे हैं, बीच बीच में कुछ स्टेप्स ऐसे आएंगे जहां पे एंजाइम क्या है वो चेंज हो जाएगा, ठीक है। क्यों चेंज हो जाएगा? अगर डायरेक्टली ये जितने भी स्टेप्स हैं हमारे ग्लाइकोलिसिस के, अगर हर स्टेप पे हम बात करें कि जो एंजाइम है वो इधर से भी रिएक्शन को कैटलाइज कर रहा है और उधर से भी रिएक्शन को कैटलाइज कर रहा है, तो गड़बड़ हो जाएगी, ठीक है, ट्रैफिकिंग हो जाएगी, ठीक है। जैसे हमारे जो रोड्स हैं, रोड्स पे एक ट्रैफिक पुलिसमैन खड़ा होता है। क्यों खड़ा होता है? ताकि वो गाड़ियों को कंट्रोल कर सके, ठीक है, गाड़ियां आपस में टकराए ना। तो वैसे ही हमारी रिएक्शन में क्या होगा, हमारी रिएक्शन में भी ट्रैफिकिंग हो रही है, लेकिन उस ट्रैफिकिंग को कंट्रोल करने के लिए कुछ ऐसे स्टेप्स हैं जो कि इरिवर्सिबल हैं। तो उन इरिवर्सिबल स्टेप्स के लिए हमारे क्वेश्चन में पूछा गया है कि वो कौन कौन से इरिवर्सिबल स्टेप्स हैं और उनके कौन से एंजाइम्स हैं। तो हमारे जो एंजाइम्स हैं जो कि इरिवर्सिबल स्टेप्स में हैं वो है हमारे हेक्सोकाइनेज, फॉस्फोफ्रक्टोकाइनेज और पायरुवेट काइनेज। तो देखते हैं हमारी ग्लाइकोलिसिस को। ये जो हमारी ग्लाइकोलिसिस है इसमें ग्लूकोज से क्या बनना है, हमारा पायरुवेट बनना है। अब ग्लूकोज से पायरुवेट डायरेक्टली नहीं बनता, ये बेचारा लंबी लंबी सीढ़ियों को ऐसे क्रॉस कर करके कर करके फिर फाइनली पायरुवेट के पास आता है। इसमें कुछ स्टेप्स जो हैं वो इरिवर्सिबल हैं और बाकी सब क्या कर रहे हैं, ग्लूकोनियोजेनेसिस कर रहे हैं। ये देखो, ये है हमारा पायरुवेट। ये किससे बना था, हमारा ग्लूकोज से बना था। इसे वापस से अब बेचारे को इतनी दूर से आया था, वापस ग्लूकोज के पास जाना पड़ रहा है। अब ये ग्लूकोज के पास जाने के लिए क्या करेगा, सबसे पहले तो बेचारा ये इरिवर्सिबल स्टेप है। फर्स्ट स्टेप जो यहाँ पे हमारा लास्ट स्टेप था ग्लाइकोलिसिस का, वो क्या था, इरिवर्सिबल था। इसमें कौन सा एंजाइम है, पायरुवेट काइनेज। अब जो पायरुवेट काइनेज है वो पायरुवेट से पीईपी नहीं बनाता, यानी कि फॉस्फोइनॉल पायरुवेट नहीं बनाता। तो पायरुवेट बेचारा क्या करेगा, पायरुवेट बेचारा माइटोकॉन्ड्रिया में चला जाएगा। माइटोकॉन्ड्रिया में इसकी बहुत पूछ है, यहाँ पे इसकी पूछ नहीं हो रही है। तो माइटोकॉन्ड्रिया में जब ये गया तो ये किस में कन्वर्ट हो गया, ऑक्सैलो एसिटेट में। नॉर्मली किस में होता था, नॉर्मली होता था एसिटाइल कोएंजाइम ए में, क्योंकि एसिटाइल कोएंजाइम ए को क्रेब्स साइकिल में जाना था, ठीक है। लेकिन अब यहाँ पे ये नहीं हो रहा, ठीक है। क्या हो रहा है, अब पायरुवेट क्या कर रहा है, पायरुवेट के पास सिग्नल आए हैं, ठीक है। हमारी बॉडी सिग्नल्स भेज देती है कि भाई अब ग्लूकोज को बनना है तो तुम एसिटाइल कोएंजाइम ए को मत बनाओ, अब तुम क्या बनाओ, अब तुम बनाओ ऑक्सैलो एसिटेट। ऑक्सैलो एसिटेट बनाने के लिए पायरुवेट ने क्या करा, पहले ऑक्सैलो एसिटेट में कन्वर्ट हुआ पायरुवेट कार्बोक्सिलेज की हेल्प से, ठीक है। और ये हमारा क्वेश्चन भी था कि ये कहाँ पर होता है, माइटोकॉन्ड्रिया में होता है। अब बात करें ऑक्सैलो एसिटेट की। ऑक्सैलो एसिटेट रिएक्शन में पार्टिसिपेट कर सकता है, लेकिन बेचारा बाहर नहीं जा सकता। बहुत शैतान है, मम्मी पापा ने मना कर रखा है कि ये जो लक्ष्मण रेखा है इसको पार नहीं करना। अब ये क्या करेगा, बाहर निकलना तो बहुत जरूरी है, ग्लूकोज को इसकी जरूरत है, ग्लूकोज इसका फ्रेंड है। तो इसने मम्मी पापा से छुप के क्या करा, मैलेट के कपड़े पहन लिए, यानी कि मैलेट में ट्रांसफॉर्म हो गया। अब मैलेट में ट्रांसफॉर्म हो गया, मैलेट तो बाहर जा सकता है, ये अच्छा बच्चा है, मम्मी पापा इसे मना नहीं करते। तो ऑक्सैलो एसिटेट ने मैलेट के कपड़े पहन लिए और मैलेट बाहर आ गया। अब मैलेट के कपड़े उतार देगा, क्यों? क्योंकि अब तो इसे बस ग्लूकोज को बचाना है, ग्लूकोज को फॉर्मेशन करना है। अब ये ऑक्सैलो एसिटेट वापस अपने रूप में आ गया और पीईपी कार्बोक्सी काइनेज की हेल्प से क्या बनाएगा, फॉस्फोइनॉल पायरुवेट बनाएगा। अब ये तो रही इसकी बात, पर हमें यहाँ पे ग्लूकोनियोजेनेसिस तो डिस्कस नहीं करना, हमारा मेन जो पर्पस है वो ये डिस्कस करना है कि जो इरिवर्सिबल स्टेप्स हैं वो कौन कौन से हैं। तो एक तो हमारा ये हो गया इरिवर्सिबल स्टेप जिसमें कि पायरुवेट काइनेज की हेल्प से PEP क्या बनाता है, पायरुवेट बनाता है। फर्स्ट हमारा जो इरिवर्सिबल स्टेप है वो क्या है, ग्लूकोज किसमें कन्वर्ट होता है, ग्लूकोज 6 फॉस्फेट में, और किसकी हेल्प से होता है, हेक्सोकाइनेज की हेल्प से। हेक्सोकाइनेज ग्लूकोज 6 फॉस्फेट से ग्लूकोज नहीं बनाता, इसलिए क्या हुआ, ये इरिवर्सिबल स्टेप हुआ। और बात करें फ्रक्टोज 6 फॉस्फेट बनाता है फ्रक्टोज 1,6 फॉस्फेट, जो कि कौन कैटलाइज कर रहा है, फॉस्फोफ्रक्टोकाइनेज। तो ये हमारे तीन स्टेप्स हो गए जो कि इरिवर्सिबल हैं। इस पे ग्लूकोनियोजेनेसिस में अलग एंजाइम्स यूज होंगे, ठीक है। तो ये थे हमारे इरिवर्सिबल स्टेप्स। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। उससे पहले मैं आपको एक छोटा सा ज्ञान दे देती हूँ कि हम एग्जाम में क्या करते हैं, हम बहुत ज्यादा परेशान हो जाते हैं, हमारे बहुत सारे बर्डन्स आ जाते हैं, ये वाली कॉपी पढ़नी है, वो वाली बुक पढ़नी है, तो उससे हम कैसे बच सकते हैं। सिंपल सा अपने माइंड को रिलैक्स करो, अपने माइंड को ये समझाओ कि मैंने ये करना है, ये टारगेट अचीव करना है, लेकिन उसे बर्डन मत दो, ठीक है। उसको रिलैक्स कर दो कि नहीं भी अचीव करेगा तो कोई बात नहीं, लेकिन हमें मेहनत पूरी करनी है, ठीक है। तो मेहनत तो हम पूरी करेंगे लेकिन हम बर्डन नहीं लेंगे। बर्डन लेंगे तो हमारी कैपेसिटी क्या हो जाती है, कम हो जाती है। और अपनी थिंकिंग को हमेशा पॉजिटिव रखना है। उसके लिए मेरे पास एक फॉर्मूला है आप लोगों के लिए, और वो है ट्रिपल पी। ट्रिपल पी ये कहता है कि आप पॉजिटिव रहिए और अपने आप से जो भी आप कह रहे हैं वो प्रेजेंट में कहिए। यानी कि आपको क्या कहना है, जैसे कि मुझे टारगेट अचीव करना है, जैसे कि हम बात करें dpharma exit exam की, मुझे dpharma exit exam clear करना है, ठीक है। तो उसके लिए मैं क्या कहूंगी कि मुझे dpharma exit exam clear करना है। नहीं, हमें ये कहना है कि मेरा dpharma exit exam clear हो चुका है, ठीक है, मेरा dpharma exit exam clear है। यानी कि हम बात किस में करेंगे, प्रेजेंट में करेंगे, और ये सारी बातें हम रखेंगे पर्सनल, किसी और से जाके नहीं कहना है कि मेरा dpharma exit exam clear हो गया। रोज सुबह उठ के सबसे पहले खुद को बताना है कि हाँ, मेरा dpharma exit exam clear. तो हमारी जो बॉडी है वो उसी हिसाब से रिस्पॉन्ड करेगी और हमें पॉजिटिविटी मिलेगी और हम अपने टारगेट को अचीव कर पाएंगे। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। तो हमारा अगला क्वेश्चन है, which of the following is an activator of pyruvate carboxylase. तो इनमें से कौन है जो कि पायरुवेट कार्बोक्सिलेज का एक्टिवेटर है? Oxaloacetate, citrate, acetyl coenzyme A या फिर ग्लूकोज। तो पायरुवेट कार्बोक्सिलेज को एक्टिवेट कौन कर रहा है? एसिटाइल कोएंजाइम ए एक्टिवेट कर रहा है। क्यों एक्टिवेट कर रहा है? नॉर्मली पायरुवेट से क्या बनता है?
पायरुवेट से बनता है एसिटाइल कोएंजाइम ए। अब इसने एसिटाइल कोएंजाइम ए बनाना है और वो तो पहले से ही है, तो फिर से थोड़ा ना इसे बनाएगा। अगर आपको पिज्जा खाना है और पिज्जा ऑलरेडी है तो आप दोबारा से पिज्जा बनाने थोड़ा ना बैठोगे। अब आप क्या करोगे, अब आप कुछ और बना दोगे। अब आपका मन कर रहा है कुकिंग का तो आप क्या करोगे, बर्गर बना दोगे। तो पायरुवेट अब क्या करेगा, पायरुवेट बनाएगा ऑक्सैलो एसिटेट, क्योंकि इसे ये बनाना था, ये तो पहले से है। अब एसिटाइल कोएंजाइम ए है तो ये क्या करेगा, ये किससे एक्टिवेट करेगा, उस एंजाइम को जो कि ये वाली रिएक्शन को कैटलाइज कर रहा है। कौन कैटलाइज कर रहा है, पायरुवेट कार्बोक्सिलेज। पायरुवेट कार्बोक्सिलेज का काम क्या है, पायरुवेट से ऑक्सैलो एसिटेट बनाना। तो एसिटाइल तो पहले से है, तो ये क्या कहेगा, ये कहेगा पायरुवेट कार्बोक्सिलेज के कि जाओ भाई तुम ऑक्सैलो एसिटेट बनाओ, मैं तो पहले से हूँ यहाँ पे। तो चलिए देखते हैं, जो पायरुवेट कार्बोक्सिलेज है उसे एसिटाइल कोएंजाइम ए एक्टिवेट करता है, क्योंकि एसिटाइल कोएंजाइम ए क्या है, इंपॉर्टेंट मेटाबोलाइट है, लेकिन ये पहले से ही प्रेजेंट होगा तो क्या करेगा, ये पायरुवेट कार्बोक्सिलेज को कहेगा कि भाई तुम पायरुवेट को मुझसे दूर रखो, ठीक है, पायरुवेट को अवे कर दो टीसीए साइकिल से। तो पायरुवेट कार्बोक्सिलेज क्या करेगा, पायरुवेट कार्बोक्सिलेज बना देगा ऑक्सैलो एसिटेट, ऑक्सैलो एसिटेट बना देगा फ्रॉम पायरुवेट। तो आइए देखते हैं, नॉर्मली पायरुवेट क्या बनाता है, एसिटाइल कोएंजाइम ए बनाता है, पर एसिटाइल कोएंजाइम ए पहले से ही प्रेजेंट है। तो एसिटाइल कोएंजाइम ए क्या कहेगा पायरुवेट कार्बोक्सिलेज के कि जाओ भाई तुम पायरुवेट को मुझसे दूर रखो। तो पायरुवेट अब दूर हो गया, तो क्या करेगा, ऑक्सैलो एसिटेट बनाएगा in the presence of pyruvate carboxylase. तो चलिए देखते हैं, और ये जो हमारी रिएक्शन है ये कहाँ पर हो रही है, ये जो हमारा पायरुवेट कार्बोक्सिलेज है ये कहाँ है, माइटोकॉन्ड्रिया में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Pompe's disease is due to the deficiency of. Pompe's disease किसकी डेफिशिएंसी से होती है, debranching enzyme, muscle phosphorylase, acid maltase या फिर ब्रांचिंग एंजाइम। तो इसमें से किसकी डेफिशिएंसी की वजह से पोम्पेज डिसीज होती है? It is due to the deficiency of acid maltase, यानी कि एसिड माल्टेज नहीं होगा तो कौन सी डिसीज हो जाएगी, पोम्पेज डिसीज। किसकी एब्सेंस में, एसिड माल्टेज की एब्सेंस में। तो आइए देखते हैं, जो हमारी पोम्पेज डिसीज है वो कैसी है, वो रेयर है, यानी कि 40,000 में से किसी एक को होती है, और कैसी है, इनहेरिटेड है, यानी कि क्रोमोसोम पे म्यूटेशन की वजह से होती है। हमारा जो क्रोमोसोम है उसमें म्यूटेशन हो गई और जो एंजाइम बनना था वो नहीं बन पा रहा। कौन सा एंजाइम नहीं बन पा रहा? एसिड माल्टेज नहीं बन पा रहा। अब एसिड माल्टेज की एब्सेंस में क्या होगा? हमारी जो हार्ट और स्केलेटन की मसल्स हैं वो अफेक्ट हो जाएंगी, जिसे हम क्या कहते हैं? पॉम्पेज डिसीज कहते हैं। तो ये है हमारी पॉम्पेज डिसीज। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the rate limiting step in glycolysis. अभी हमने बात करी थी थोड़ी देर पहले कि ग्लाइकोलाइसिस के कुछ इरिवर्सिबल स्टेप्स होते हैं जिसकी वजह से ट्रैफिक से बच जाता है। ठीक है, तो ट्रैफिक से बचा जा सकता है किसकी वजह से? कुछ इरिवर्सिबल स्टेप्स की वजह से, और वही जो स्टेप्स हैं वही हमारे रेट लिमिटिंग स्टेप्स कहलाएंगे। यानी कि क्वेश्चन ऐसे और वैसे अलग अलग फॉर्म्स में आएगा आपको कंफ्यूज करने के लिए, लेकिन आपको कंफ्यूज नहीं होना। अगर आपका कॉन्सेप्ट क्लियर है तो हर क्वेश्चन को आप इजीली अटेम्प्ट कर सकते हो, क्योंकि एक ही क्वेश्चन 10 तरीके से पूछा जा सकता है। तो चलिए, हमारा ये जो क्वेश्चन है इसका आंसर अब तक तो आपको पता चल ही गया होगा। तो जो हमारा रेट लिमिटिंग स्टेप है वो इनमें से कौन सा है? अब पहले हमारे क्वेश्चन में 3 एंजाइम्स दिए गए थे, लेकिन यहाँ पे हमें सिंपल सा एक आंसर बताना है। तो हमारा आंसर है phosphofructokinase, phosphohexose isomerase, glyceraldehyde 3 phosphate dehydrogenase और इनोलेज आंसर नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि आपने पढ़ रखा है कि जो हमारी ग्लाइकोलाइसिस है उसमें कौन कौन से एंजाइम्स यूज होते हैं और कौन कौन से इरिवर्सिबल हैं। ठीक है, तो आइए देखते हैं। जो रेट लिमिटिंग स्टेप है वो क्या करता है? वो ट्रैफिकिंग से बचाता है। तो ट्रैफिकिंग से बचाने के लिए हमारा जो ग्लाइकोलाइसिस है उसमें 3 स्टेप्स होते हैं। पहला होता है फॉस्फोराइलेशन ऑफ ग्लूकोज, यानी कि ग्लूकोज का फॉस्फोराइलेशन हो रहा है किसकी प्रेजेंस में? हेक्सोकाइनेज की प्रेजेंस में, जिसको हम ग्लूकोकाइनेज भी बोलते हैं। दूसरा स्टेप है फॉस्फोराइलेशन ऑफ ग्लूकोज 6 फॉस्फेट, और ग्लूकोज 6 फॉस्फेट से क्या बन रहा है? ग्लूकोज 1,6 बाइफॉस्फेट, यानी कि डबल फॉस्फेट हो गया। और दो लोकेशन कौन सी है? एक फर्स्ट कार्बन पे और एक सिक्स्थ कार्बन पे। फिर बात करें कि कौन से एंजाइम की प्रेजेंस में हो रहा है? फॉस्फोफ्रक्टोकाइनेज की प्रेजेंस में। और तीसरा है हमारा the conversion of phosphoenol pyruvate, यानी कि PEP का कन्वर्जन हो रहा है पायरुवेट बनाने में, और ये किसकी प्रेजेंस में हो रहा है? Pyruvate kinase. जहां पे भी एज लग जाता है इसका मतलब ये क्या है? हमारा एंजाइम है। तो चलिए नेक्स्ट है हमारा, फिर से हमारी ग्लाइकोलाइसिस देख लेते हैं। इसमें कौन कौन से स्टेप्स जो हैं इरिवर्सिबल हैं। एक तो है हमारा हेक्सोकाइनेज। ठीक है, ये क्या कर रहे हैं, ये रेट लिमिटिंग स्टेप है। तो ग्लूकोज से ग्लूकोज 6 फॉस्फेट जब बनता है तो ये स्टेप क्या है, इरिवर्सिबल है, यानी कि हेक्सोकाइनेज ग्लूकोज 6 फॉस्फेट से ग्लूकोज नहीं बनाता। सिमिलरली हमारा जो पायरुवेट काइनेज है वो पायरुवेट से फॉस्फोइनॉल पायरुवेट नहीं बनाता। और एक और हमारा स्टेप है जो कि क्या है, इरिवर्सिबल है, जो कि किसकी प्रेजेंस में हो रहा है, फॉस्फोफ्रक्टोकाइनेज की प्रेजेंस में हो रहा है। तो चलिए ये है हमारे रेट लिमिटिंग स्टेप। नेक्स्ट है हमारा conversion of alanine to carbohydrate is termed as. अब एलानिन यानी कि नॉन कार्बोहाइड्रेट प्रिकर्सर से क्या बन रहा है, कार्बोहाइड्रेट बन रहा है, तो हमारा क्या कहलाएगा, ग्लाइकोजेनेसिस कहलाएगा, ग्लूकोनियोजेनेसिस कहलाएगा, ग्लाइकोजेनोलाइसिस कहलाएगा या फिर फोटोसिंथेसिस कहलाएगा। तो जब हमारा नॉन कार्बोहाइड्रेट प्रिकर्सर से क्या बन रहा था, ग्लूकोज बन रहा था, तो उस स्टेप को हमने क्या कहा था, ये बन गया हमारा ग्लूकोज। ग्लूकोज क्या है, कार्बोहाइड्रेट है। ठीक है, तो क्या बन रहा है, नॉन कार्बोहाइड्रेट प्रिकर्सर है हमारा एलानिन, उससे बन रहा है हमारा कार्बोहाइड्रेट यानी कि ग्लूकोज। तो उसको हमने क्या कहा, उसको हमने कहा ग्लूकोनियोजेनेसिस, यानी कि ग्लूकोज का फिर से बनना from a non carbohydrate precursor. तो चलिए नेक्स्ट है हमारा the complete oxidation of 1 mole of glucose. ठीक है, एक कंप्लीट ऑक्सीडेशन में कितने एटीपी के मॉलिक्यूल्स बनेंगे, 8 मॉलिक्यूल्स, 38 मॉलिक्यूल्स, 2 या फिर 12 एटीपी। तो इसमें से क्या है जो हमारा करेक्ट आंसर है, हमारा करेक्ट आंसर है 38 एटीपी। आइए देखते हैं हम 38 एटीपी कैसे बनते हैं। तो जब हमारी क्रेब्स साइकिल होती है तो क्रेब्स साइकिल से हमारा जो प्रोडक्शन होता है एटीपी का वो कैसे होता है। सबसे पहले तो 3 स्टेप्स पे क्या बन रहा है, NADH plus H positive बन रहा है। एक NADH plus H positive से हमें कितने एटीपी मिल रहे हैं, 3 एटीपी मिल रहे हैं। और बात करें हमारे FADH2 की, एक FADH2 हमारा बन रहा है और उसमें 2 मॉलिक्यूल्स ऑफ एटीपी हमें मिल जाएंगे। फिर बात करें एक एटीपी हमारा डायरेक्टली सिंथेसाइज हो रहा है। ठीक है, ऑर्गेनिजम्स में या तो एटीपी बनता है या फिर क्या बनता है, जीटीपी बनता है। अब बात करें प्लांट्स की, तो प्लांट्स में क्या बनेगा, एटीपी, और एनिमल्स में क्या बनेगा, जीटीपी बनेगा। तो चलिए नेक्स्ट है हमारा, तो एक टीसीए साइकिल की हम बात करें, एक टीसीए साइकिल में हमारे कितने मॉलिक्यूल्स बन गए, 9 + 2 + 1 हो गए हमारे 12 एटीपी। अब इसको हम क्या करेंगे, लिंक रिएक्शन के साथ भी ऐड कर देंगे। लिंक रिएक्शन कौन सी रिएक्शन है, जिस रिएक्शन में पायरुवेट क्या बना रहा था हमारा, पायरुवेट बना रहा था एसिटाइल Coenzyme A. इसको हम लिंक रिएक्शन क्यों बोलते हैं? क्योंकि ये जो पायरुवेट है ये कहाँ पर है? ये हमारे साइटोसोल में है, क्योंकि ग्लाइकोलिसिस कहाँ पे हुआ था? साइटोसोल में हुआ था। अब बात करें क्रेब्स साइकिल, तो क्रेब्स साइकिल कहाँ पे होनी है? माइटोकॉन्ड्रिया में होनी है। तो पायरुवेट डायरेक्टली इसमें पार्टिसिपेट नहीं करता। पायरुवेट सबसे पहले एसिटाइल कोएंजाइम ए में कन्वर्ट होता है और वो क्रेब्स साइकिल में एंटर कर जाती है। तो जो हमारी क्रेब्स साइकिल है उसमें एंटर करने के लिए ये जो रिएक्शन हो रही है इसे हम बोल देते हैं लिंक रिएक्शन। और इस लिंक रिएक्शन में क्या बनता है? हमारा NADH plus H positive बनता है, जिससे हमारे कितने मॉलिक्यूल्स बने ATP के? 3 मॉलिक्यूल्स बने। तो टोटल हो गए हमारे 15 ATP के मॉलिक्यूल्स। अब इसको हमने 2 से मल्टीप्लाई क्यों कर दिया, इस पर भी बात कर लेते हैं। तो चलिए, हमारा जो ग्लूकोज है, ग्लूकोज का एक मॉलिक्यूल पायरुवेट के कितने मॉलिक्यूल बना रहा है? 2 मॉलिक्यूल्स बना रहा है। तो जब पायरुवेट के 2 मॉलिक्यूल्स बन रहे हैं तो फिर हर चीज किससे मल्टीप्लाई हो जाएगी? 2 से, क्योंकि आगे 2 पायरुवेट ही तो पार्टिसिपेट करेंगे रिएक्शंस में। 2 पायरुवेट से 2 एसिटाइल कोएंजाइम ए बनेंगे, 2 एसिटाइल कोएंजाइम ए से 2 सिट्रेट बनेंगे, और ऐसे ही हमारी पूरी रिएक्शन में कितने मॉलिक्यूल्स बनते जाएंगे? 2 मॉलिक्यूल्स बनते जाएंगे। और उन्होंने पूछा है कि 1 मोल ऑफ ग्लूकोज से कितनी एनर्जी प्रोड्यूस होगी। तो चलिए, ये जो हमारी लिंक रिएक्शन है इससे 3 बने थे, मल्टीप्लाई कर दिया हमने 2 से, अब हो गए हमारे पास टोटल 30 ATP। Total हमारे कितने हो गए क्रेब्स साइकिल के? 30 ATP molecules. अब बात करें ग्लाइकोलिसिस की, तो ग्लाइकोलिसिस से हमें कितने मिले थे? 8 ATP मिले थे। तो टोटल कितने हो गए? 38 ATP molecules. तो ये है हमारे टोटल ATP molecules जो कि हमें 1 मोल ऑफ ग्लूकोज से मिलेंगे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, the conversion of fructose and galactose into glucose occurs in. अब फ्रक्टोज और गैलेक्टोज दोनों क्या बना रहे हैं? दोनों बना रहे हैं ग्लूकोज। फ्रक्टोज भी क्या बना रहा है? ग्लूकोज बना रहा है। और गैलेक्टोज भी क्या बना रहा है? ग्लूकोज बना रहा है। अब ये पूछ रहे हैं कि ये जो कन्वर्जन है, यानी कि फ्रक्टोज से ग्लूकोज का बनना और गैलेक्टोज से ग्लूकोज का बनना, ये कहाँ पे हो रहा है? पेंक्रियाज में, लिवर में, किडनी में या फिर लंग्स में। तो ये कहाँ पे होता है? हमारे लिवर में होता है। तो आइए देखते हैं।
जो गैलेक्टोज है वो क्या है? मोनोसेकेराइड है, और वो या तो किस में कन्वर्ट होगा? ग्लूकोज 1 फॉस्फेट में कन्वर्ट होगा और ग्लाइकोजन की फॉर्म में स्टोर हो जाएगा, या फिर वो कन्वर्ट हो जाएगा ग्लूकोज में और हमारे सर्कुलेटरी सिस्टम में क्या होगा? रिलीज हो जाएगा। फिर बात करें फ्रक्टोज की, फ्रक्टोज या तो ग्लाइकोलिसिस में एंटर कर जाएगा, ठीक है, ग्लाइकोलिसिस में एंटर करके क्या करेगा? एनर्जी को प्रोड्यूस करेगा, या फिर ग्लूकोज बनाने में काम आएगा through the process of gluconeogenesis. तो ये है हमारे स्टेप जिसमें कि फ्रक्टोज कहाँ पे एंटर होता है? यहाँ पे एंटर होता है ग्लाइकोलिसिस में, फ्रक्टोज 6 फॉस्फेट में कन्वर्ट होके। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है the sequence of reaction from glucose to pyruvic acid. अब ग्लूकोज से पायरुविक एसिड का बनना क्या कहलाता है? EMP pathway, Cori cycle, citric acid cycle या फिर डी नोवो पाथवे। तो इनमें से क्या है हमारा आंसर? हमारा आंसर है EMP pathway. Glucose से पायरुवेट का बनना क्या कहलाता है? ग्लाइकोलिसिस कहलाता है। और ग्लाइकोलिसिस का दूसरा नाम क्या है? EMP pathway है। और बात करें कोरी साइकिल की, तो कोरी साइकिल क्या होता है? जब हमारी जो मसल्स हैं लैक्टिक एसिड प्रोड्यूस करती हैं, ये लैक्टिक एसिड ग्लूकोज में कन्वर्ट होने के लिए किसके पास जाएगा? लिवर के पास जाएगा, क्योंकि हमारा जो ग्लूकोनियोजेनेसिस है वो कहाँ होता है? लिवर में होता है, और उसके एंजाइम्स कहाँ प्रेजेंट हैं? लिवर में प्रेजेंट हैं। तो इसीलिए हमारा जो लैक्टिक एसिड है वो किसके पास जाएगा? लिवर के पास जाएगा। इसको हम क्या बोल देते हैं? कोरी साइकिल। अब बात करें सिट्रिक एसिड साइकिल, तो हमारी जो क्रेब्स साइकिल है यानी कि हमारी TCA cycle, उसको हम क्या कहते हैं? सिट्रिक एसिड साइकिल भी कहते हैं। और डी नोवो पाथवे होता है सिंपल मॉलिक्यूल्स से कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल्स का बनना। और इसे डी नोवो पाथवे क्यों कहते हैं? De novo it means from the new, नए चीजों से बनना क्या कहलाता है? हमारा डी नोवो पाथवे कहलाता है। तो देखते हैं ग्लाइकोलिसिस को हम EMP pathway कहते हैं। क्यों कहते हैं? क्योंकि इसकी जो डिस्कवरी की थी वो किसने की थी? एम्डन, मेयरहॉफ और पार्टनर्स ने इसकी डिस्कवरी करी थी, इसीलिए हम इसे कहते हैं EMP pathway after the name of its discoverer, यानी कि जिसने इसकी डिस्कवरी करी थी उसी के नाम पे इसका नाम रख दिया। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है citrate synthetase is inhibited by the enzyme succinyl coenzyme A, acetyl coenzyme A, malate dehydrogenase या फिर ऑक्सालोएसिटेट। अब सिट्रेट सिंथेटेज को कौन रोकता है? सिट्रेट सिंथेस, यानी कि ये क्या बनाता होगा, ये देखो नाम से ही पता चल रहा है कि सिट्रेट सिंथेस से क्या बन रहा है, सिट्रेट बन रहा है। पहले हमने बात करी थी पायरुवेट कार्बोक्सिलेज की, अब हम बात कर रहे हैं सिट्रेट सिंथेस की। तो अब सिट्रेट सिंथेस से क्या बनना है, सिट्रेट बनना है। तो उसे कौन रोकेगा, Succinyl coenzyme A, acetyl coenzyme A, malate dehydrogenase या फिर ऑक्सैलो एसिटेट। तो उसे सक्सिनाइल कोएंजाइम ए रोकेगा। क्यों रोकेगा, आइए देखते हैं। अब देखो इसने सिट्रेट सिंथेज ने क्या बनाना है, सिट्रेट बनाना है, और सिट्रेट क्या बनाएगा, ये सारे इंटरमीडिएट्स बनाएगा, जिसमें से कि एक है हमारा सक्सिनाइल कोएंजाइम ए। तो सक्सिनाइल कोएंजाइम ए पहले से ही मौजूद है, तो ये क्या करेगा, इसे रोक देगा, ये इसे इनहिबिट करेगा कि भाई मैं पहले से ही हूँ, मुझे बनाने की जरूरत नहीं है। अब बात करें दूसरे ऑप्शन की, एसिटाइल कोएंजाइम ए क्या करता है, वो तो इसे स्टिमुलेट करेगा, क्योंकि सिट्रेट बनना है, किससे बनना है, एसिटाइल कोएंजाइम ए से बनना है, तो वो तो इसे स्टिमुलेट करेगा। अगर घर में पिज्जा का सामान रखा है तो आपका मन करेगा कि भाई पिज्जा बना लिया जाए, तो सामान तो पहले से मौजूद है, तो वो क्या करेगा, इसे स्टिमुलेट करेगा। फिर नेक्स्ट ऑप्शन है हमारा मैलेट डीहाइड्रोजनेज। अब मैलेट डीहाइड्रोजनेज का जो काम है वो क्या है, मैलेट से ऑक्सैलो एसिटेट बनाना, तो ये तो उसमें कोई रोल प्ले नहीं करेगा। और लास्ट ऑप्शन है ऑक्सैलो एसिटेट, और ऑक्सैलो एसिटेट जो है हमारा वो क्या करता है, वो तो रिएक्शन में पार्टिसिपेट करता है, तो वो इसे नहीं रोकेगा। तो कौन रोकेगा, सक्सिनाइल कोएंजाइम ए। नेक्स्ट है हमारा citrate synthesis is stimulated by. अब एक ही तरह से दो क्वेश्चन पूछे गए, एक में पूछा गया कि इनहिबिशन किससे हुआ और दूसरे में पूछा गया कि स्टिमुलेशन किससे हुआ, यानी कि रिएक्शन को प्रोसीड करने के लिए कौन जिम्मेदार है, acetyl coenzyme A, malate dehydrogenase, succinate dehydrogenase या फिर अल्फा कीटोग्लूटरेट। और इसका आंसर तो मैं आपको पहले ही बता चुकी हूँ कि आंसर क्या है, एसिटाइल कोएंजाइम ए। क्या करेगा, इसे स्टिमुलेट करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है the end product of urea cycle is. जो हमारी यूरिया साइकिल है उसका एंड प्रोडक्ट क्या होता है, urea and fumaric acid, urea and ornithine, ornithine and fumaric acid या फिर आर्जिनिन एंड यूरिया। तो इनमें से कौन है जो कि यूरिया साइकिल के एंड प्रोडक्ट है, तो वो है हमारे यूरिया एंड ऑर्निथीन। आइए यूरिया साइकिल को देख लेते हैं। तो ये है हमारी यूरिया साइकिल। जो अमोनिया है वो क्या होता है, टॉक्सिक होता है, तो अमोनिया को डायरेक्टली ना रिलीज करके पहले उसे किस में कन्वर्ट किया जाता है, यूरिया में कन्वर्ट किया जाता है। और यूरिया के साथ क्या बन रहा है, ऑर्निथीन भी बन रहा है। तो इसके जो एंड प्रोडक्ट्स हुए वो क्या हुए, एक तो यूरिया और दूसरा ऑर्निथीन।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, breakdown of glycogen to glucose is known as. अब ग्लाइकोजन का ब्रेकडाउन हो रहा है और क्या बन रहा है? ग्लूकोज बन रहा है, तो उसे हम क्या कहेंगे? ग्लाइकोजेनेसिस बोलेंगे, ग्लाइकोजिनोलाइसिस बोलेंगे, ग्लाइकोजिनोलाइसिस ये तो ऑप्शन रिपीट हो गया, या फिर ग्लूकोनियोजेनेसिस बोलेंगे। ठीक है, तो ये तीन ऑप्शंस हैं, ये वाला ऑप्शन रिपीटेड है। तो हमारा करेक्ट आंसर क्या है? देखो ग्लाइकोजन क्या क्या हो रहा है? ब्रेकडाउन हो रहा है, ब्रेकडाउन मतलब लाइसिस, तो हमारा ऑप्शन हो गया ग्लाइकोजिनोलाइसिस। बी या फिर सी दोनों एक ही बात है, दोनों ही सेम है। तो हमारा करेक्ट आंसर हो गया ग्लाइकोजिनोलाइसिस। नेक्स्ट है हमारा in EMP pathway 2 phosphoglycerate is converted into. अभी हमने बात करी थी कि हम ग्लाइकोलाइसिस को क्या कहते हैं? ईएमपी पाथवे बोलते हैं। अब उन्होंने क्वेश्चन को थोड़ा सा घुमा दिया, ग्लाइकोलाइसिस की जगह क्या लिख दिया? ईएमपी पाथवे। पर हमें तो पता है क्योंकि हम अच्छे से पढ़ के जाने वाले हैं, राइट? तो हम अच्छे से पढ़ के जाएंगे तो हमें एक एक चीज का मतलब क्लियर होता चला जाएगा। ईएमपी पाथवे में 2 फॉस्फोग्लिसरेट किसमें कन्वर्ट होता है? ग्लाइकोलाइसिस में 2 फॉस्फोग्लिसरेट कन्वर्ट होता है फॉस्फोइनॉल पायरुवेट में। तो आइए देखते हैं, ये है हमारी ग्लाइकोलाइसिस जिसमें कि हमारा 2 फॉस्फोग्लिसरेट किसमें कन्वर्ट हो रहा है? फॉस्फोइनॉल पायरुवेट में कन्वर्ट हो रहा है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, ammonia in the brain is converted into urea, glutamine, glutamic acid या फिर क्रिएटिनिन। तो जो अमोनिया है ब्रेन में वो किसमें कन्वर्ट होगा? वैसे तो अमोनिया किसमें कन्वर्ट होता है? अभी हमने यूरिया साइकिल की बात करी थी, तो अमोनिया किसमें कन्वर्ट हुआ था? Urea and ornithine. अब हम बात कर रहे हैं ब्रेन की कि ब्रेन में अमोनिया किसमें कन्वर्ट होगा। तो ब्रेन में किसमें कन्वर्ट होगा? ब्रेन में होगा ग्लूटामीन में कन्वर्ट। क्यों? क्योंकि अमोनिया क्या है? टॉक्सिक है। हमारे ब्रेन के अंदर स्टार शेप सेल्स होती हैं जिसे हम कहते हैं एस्ट्रोसाइट्स। एस्ट्रोसाइट्स क्यों कहते हैं? क्योंकि इसकी शेप क्या होती है? स्टार जैसी शेप होती है। ये एस्ट्रोसाइट्स क्या करती हैं? ये हमारे ब्रेन को टॉक्सिसिटी से बचाती हैं। तो टॉक्सिसिटी से कैसे बचाएंगी? टॉक्सिक मटेरियल को, ये जो अमोनिया है क्या है? टॉक्सिक है, इसको क्या करेंगी? कन्वर्ट कर देंगी ग्लूटामीन में। तो ऐसे ये हमारे ब्रेन को प्रोटेक्ट करती है टॉक्सिसिटी से। तो चलिए देखते हैं, जो हमारा लिवर है वो अमोनिया को किस में कन्वर्ट करता है? यूरिया में कन्वर्ट करता है, जो हमने अपनी यूरिया साइकिल में पढ़ा था। लेकिन हम बात करें ब्रेन की, तो ब्रेन में क्या होता है? हमारा जो अमोनिया है वो किस में कन्वर्ट हो जाता है? वो कन्वर्ट हो जाता है, पहले तो वो ग्लूटामेट में कन्वर्ट होगा, ठीक है। पहले तो हमारा जो अमोनिया है किसमें कन्वर्ट होगा? ग्लूटामेट में। और फिर ये जो ग्लूटामेट है ये क्या करेगा? ग्लूटामीन में कन्वर्ट हो जाएगा। और ये काम कौन करता है? एस्ट्रोसाइट्स करती हैं। किसकी प्रेजेंस में? ग्लूटामीन सिंथेस की प्रेजेंस में। ग्लूटामीन सिंथेस क्या करता है? ग्लूटामेट से ग्लूटामीन बनाता है। तो ये काम कौन करता है? हमारी एस्ट्रोसाइट्स करती हैं हमारे ब्रेन को बचाने के लिए। तो चलिए नेक्स्ट है हमारा one of the following is not an amino acid. अब इनमें से कौन अमीनो एसिड नहीं है? और हमारे ऑप्शंस हैं ग्लाइसिन, हाइड्रोक्सीप्रोलीन, ग्लूटामिक एसिड या फिर कोलिन। अब इनमें से कौन अमीनो एसिड नहीं है? तो हमारा आंसर है कोलिन। कैसे, आइए देखते हैं। ये है हमारे अमीनो एसिड्स की लिस्ट, जिसमें कि हमारा ग्लाइसिन भी आता है, प्रोलीन भी आता है और ग्लूटामिक एसिड भी आता है। जो हाइड्रोक्सीप्रोलीन है वो क्या है? वो इसी का ही मेटाबोलाइट है। प्रोलीन का क्या है? मेटाबोलाइट है। तो ये है हमारे amino acids, alanine, cysteine, aspartic acid, glutamic acid, ये सभी क्या है? हमारे अमीनो एसिड्स हैं, जिसमें से कि कुछ एसेंशियल हैं, कुछ नॉन एसेंशियल हैं और कुछ क्या है? सेमी एसेंशियल हैं। तो ये था आज का लेक्चर। I hope आपको अच्छा लगा होगा और आप जमकर पढ़ रहे होंगे और अपनी तैयारी को और ज्यादा मजबूत करने के लिए आप फार्मेसी इंडिया के साथ जुड़ सकते हैं। आप Pharmacy India Live को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं यूट्यूब पे और हमारा ऐप भी डाउनलोड कर सकते हैं फ्रॉम the play store. मिलते हैं अगली वीडियो में। Till then bye bye, take care.